जो हिम्मत लगा है बहुत गजब की हिम्मत लगाए है और इसके थारी में आपके साथ में बैठाए हुए जिताए हुए आमाइजिंग लाबादी यूट्यूब चैनल में सभी दर्सको का स्वागत है जैसे कि आप लोग देख रहे हैं सामने प्रेट में रायता और चावल ल लगा हुए साथ में लगा हुए तो आज हमारा रहता चावल लेकर के जाता है बहुत-बहुत धन्यवाद जैसे कि आप लोग देख रहे हैं रायता चावल और भजिया मतला जो मिर्च की भजिया उसको खाने का जो चैलेंज है इस चैलेंज में दो योद्धा बैठे हैं ए चैलेंज हैं से तरह को पहले हैं की जो सबहुत हैं और इस oposer को हटाटे पूरी तरह को हटाले को पहले उड़ाते का रृड़ा बना हुआ है उसंटा नहीं वाठा दिया ज्याएん के फिंदर में और रोड रोड पूरी तरह से बाइट लेना चालू कर दियें एक तो रइता और और दूसरे तरह दिखने लगा और यहां पर देखते ही देखते पॉन जो इस पीड लगा है और लगवक लगवक कापी हद तक का अराम से खाइए और इत्मिनान से खाइए और यहां पर देखते ही देखते हैं वास्तों में बहुत गजब की स्पीड लगा है और इस स्पीड को अगर बरकरार रखे तो वास्तों में पढ़ा है और यहां जो में चीवाली भजिया थी उस बजीओं को पूरी तरह से समार्थ किया है और बचा हुआ है और चावल जटायों जी पूरी तरह से मंजिर के और भागना चालू कर दिये हैं और देखते हैं कितने मिनट किने सेकेंड पर इस चैलेंज को पर्याम की औ तो जो चाहिए था नहीं कितना होता है और कितने समय में चैलेंग को कंप्लीट करते हैं और यहां पर देखते ही देखते ही देखते हैं लगभग लगभग जो इस फीड लगए कितने समय में कंप्लीट करते हैं तो पूरी तरह से समार्थ कर देना चाहते हैं बहुत जल्दी और तो इसलिए चैलेंज में बिल्कुल गदर मचा दिये हैं यह इस चैलेंज को परीडाम तक पहुचा कर तुरंद गदर फिल्म देखने जा रहे हैं तो यह देखने के बाद भारत माता की जै बोलेंगे और यहां पर चैलेंज में अभी भारत माता की जै बोलकर निकलना चाहरे हैं यह पर पावन भी लगए हुए जो इस फीड लगा है वास्तों में बहुत गजब की स्पीड लगी है लेकिन जिखना है कि कोंध की स्फीड में आंगे जाता है मैं और सी पीछे रही जए चाहिए में है और कि Обंच थोड़ा सागर कफलत में आ गए तो समझ की चलिए पूरी तरह से मंजिल पर च्छा गए लेकिन फूल फूर्म लगाए है फूल कोशिज कर रहे हैं नहीं पावन की जो स्पीड है सही है बहुत अच्छी स्पीड है और जिस तरह से आगे बढ़ रहे हैं वह बढ़ने का तरीक बढ़ बढ़ना चालू कर दिये हैं और देखते हैं जवाब दे रहे हैं तो पवन क्या कमाल करते हैं क्या जटायू को हरा देंगे या खुज जटायू से पीछे हो जाएंगे आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा जब तक पानी नहीं पीते चैलेंज में तब तक इनका चैलेंज खतम नहीं होता है और तो आस्तों में पानी का उप्योग बहुत ज़्यादा करते हैं उससे ज्यादा पीते भी है तो कहते हैं कि जल ही जीवन ह है अगर जल का संग्रहान करत किये रहेंगे तो सरीर में कोई भी दिक्कत नहीं हो पाएगी और खाने पीने दोलों पर फोकस करते हैं और इस तमये जटायू पावन की थाली निहार रहे हैं कि पांच मिनट कर चुका है टाइमर बहुत बढ़ी है बहुत अची कोशित है और हम आगे नहीं जा पाते हैं तो जहां से आपको दिकता थो वहीं से आप इसको चैलेंज को बंद करके वापस आजा सकते हैं आप से कोई पैसे कर लेंदेन नहीं होगा भी नहीं सब्सक्राइब को जोड़ सकते हैं तो देखते ही देखतें पांच मिनट यह चैलेंज को कंप्लीट करते हैं और एसा लग रहा है और आज 6 मिनट 10 सेकंड के ऊपर चले जाएंगे और रही लास्ट वाइट रायता चावल भजिया इटिंग चैलेंज में लोग आए होसला दिखाएं लोगों का धन्वाद करते हैं और इस चैलेंज में पाफी कोशिस की लेकिन टाइम पे थोड़ा सा पीछे हो गए और बोल बहुत तेजी से आगे भागते चले गए मिर्ची परकावड़ा तो ऐसे खाएं जैसे मिर्चीना होके पूरी तरह से एकड़म नार्मल चीज हो और बहुत गजब तरीके से बढ़्ष बनाते चले गए और इतना तेजी से बढ़्ष बनाते चले गए कि पावान इनको तो आप लोगों के चैलेंज कैसा लगा कुछ कहना चाहेंगे जितना खा सकते हैं कोई पैसा भी नहीं लगता हमारे चैलेंज में नहीं तो आप आए होसला दिखाएंगे जो होसला दिखाएगा उसी को उडान होगी होसला दिखाने से ही यह रहता है कि मतलब मैदान में दोड़ों के तभी जीत हार होगी तो पहुंजी दोड़े इसके लिए धन्नवाद करते हैं और जटाई महराज जी इससे दोड़ में ब जो कह रहे हैं कि अगर होसला है अगर होसला लगा के आप दोड़ेंगे तो हंडिट परसेंट जीत आपकी ही होगी हिम्मत ही मंजिल को शाकार के रूप में प्रस्तुत करती है तो यह लोग आया होसला दिखाएं लोगों के धन्नवाद करते हैं और इन लोगों के होसले के लिए आप लोग भी लाइक शेयर कमेंट करते रहें मिलते हैं इस वीडियो में तब तक के लिए धन्नवाद